नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे पेर पौधे हैं जिनका परियोग तंतर किरियाओं में होता है जिनका परियोग आयुरवेद में होता है और साथ ही सकात्मक उर्जा घर में वापस लाने के लिए भी होता है लेकिन आज हम जिस पौधे की बात करेंगे इस पौधे की खासियत यह है कि यह संजीबनी बूटी की दरह काम करता है यानि इस पौधे में बहुत सारे गुन है तो यह गुन आयरवेदिक भी है और कुछ खास चमतकारी गुन लिये वे यह पौधा आपके आसपास चरूर मिल जाएगा इस पौधे की पहच जान करना बहुत ही आसान है यह पौधा आपने देखा होगा जमीन में बिल्कुल से नीचे में लंबे लंबे पत्ते होते हैं और इसमें इस पौधे के बीच से एक डंडा नूमा यानि डंठल नूमा एक निकलती है डाल और उसमें एक फूल खिलता है जिस फूल की पौधा होगा नीचे लेकिन उसमें से बहुत सारे डंठल निकलेंगे यानि डंडी नूमा निकलेगा और उसमें ही पुस्प लगते हैं तो इसकी इसी खासियत की बजह से इस पौधे के बारे में आईरवेद में बहुत सारे चमतकारी उपयोग बताए गया है तो आज हम अब को इस पौधे के कुछ खास गुनों के बारे में बताएंगे दीखे सबसे पहली बात तो इस पौधे कि सब्सक्राइब बनाया जाती यानि कि पत्तों की साग बनाकर खाते हैं अकसर जो तराई पहाड़े यामी लोग रहते हैं वो लो ताकि लंबी उम्र प्राप्त हो स्वास्त अच्छा रहे और उनका ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो अच्छा रहे और साथ ही इससे हर्ट की किसी भी तरह की समस्या ना हो खासकर कोलेस्ट्रोल विगरा की समस्या में यह बहुत रामबान का काम करता है इस पौधे में बहु को अगर आपने चीजिया होती है इसे पत्तों नाम है गोजीव गाय की चीप के दिखने के कारण इसका नाम गोजीवा है इस पौधे के बारे में आपको विस्तार से आज हम इसले बता रहे हैं क्योंकि अगर आपके आसपास है तो कई बार लोग खरपतवार समझ कर इसको फेक देते हैं निष्ती किया आपको पता है ररक्त में जमाज़ने वसा होता है जो गाढ़ा खुन हो जाता जिसकों हम कोलेस्ट्रोल कहते हैं जो आपके रर्फिस परिसानी है उसको समाफ्त करने के लिए यह सबसे हम आपसे भी दा लेते हैं, जानकारी अच्छी लगए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से सेर करें, कमेंट करें, धन्यवाद.